Hello everyone, welcome to my new video. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत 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 ही फैंटास्टिक हेयर केयर का टिप्स, जिससे देखो मेरे बाल इतने खूबसूरत लग रहे हैं। मतलब कुछ मेहनत ही नहीं लगना है, कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें ही नहीं लगनी है और आपके बाल सच में नेचुरली अच्छे लगने लगेंगे। ना कंडीशनर लगाया है मैंने, ना सीरम लगाया है, सिर्फ हेड बाथ किया है मैंने और मेरे बाल इतने सुंदर, इतने मैनेजेबल, इतने अच्छे दिख रहे हैं। तो ये सीक्रेट ना, ये सीक्रेट मैं फॉलो करती थी, मतलब मैं मेरे स्टूडेंट टाइम से, जब मैं फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट थी तब से मैं फॉलो करती थी, पर बीच में छूट गया था मेरे से या, या दिमाग से निकल ही गया था। बाल बहुत बेकार हो गए थे, मैनेजेबल नहीं थे बिल्कुल। हेयर कट भी करा दिया मैंने, यही रीज़न था कि बाल मैं मैनेज नहीं कर पाती थी। मेरे जो बेबी हेयर्स है वो बिना कंट्रोल के रहते हैं, ऐसे कोई ऐसे कोई ऐसे, उसको मैं कितना भी क्लिप्स लगा लूँ, कुछ भी कर लूँ, कुछ मैनेज ही नहीं हो पाता था। तो मैंने लास्ट वीक लगाया onion का जूस, किस तरह से लगाया वो वीडियो पूरा बताऊंगी मैं आपको। तो लास्ट वीक मैंने onion का जूस लगा के हाफ एन आवर के बाद हेड बाथ कर लिया, तो मेरे बाल अच्छे लगने लगे। तो सडन मुझे याद आया, यार ये यही तो मैं फॉलो करती थी पहले, बीच में बस थोड़ा टाइम नहीं मिलने की वजह से, थोड़ा उसके स्ट्रॉन्ग स्मेल की वजह से छोड़ दिया था मैंने, बाल बहुत ख़राब हो गए थे। अच्छा, वो वीक लगाने के बाद मैंने सोचा चलो अब सेकेंड टाइम मैं सबके साथ शेयर करती हूँ ये टिप्स जो मेरे पे अभी भी काम कर रहा, बहुत अच्छा लग रहा मुझे लगा के। तो मैंने अपने बालों में onion का जूस निकाल के लगाया, उसको हाफ एन आवर तक रखा है। onion का जूस में और क्या-क्या मिलाया है मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। और उसको हाफ एन आवर तक रख के उसके बाद हेड बाथ कर लिया। देखो बाल कितने, बाल मतलब कंडीशनर भी नहीं लगाया मैंने, शैम्पू भी नहीं लगाया, सॉरी सीरम भी नहीं लगाया है। बाल इतने सुंदर दिख रहे हैं, इतना शाइनिंग दिख रहा, इतने सॉफ्ट लग रहे हैं, कोई कंडीशनर की जरूरत नहीं। तो पोत पोत के कंडीशनर सीरम परेशान थी थोड़े दिन, एक दिन भी बाल हेड वॉश करने के बाद मैनेज करने के लायक ही नहीं रहते थे। तो मुझे रिजल्ट बहुत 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 ज़्यादा अच्छा लगा, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। हाँ, उसमें मैंने टिप्स, ये टिप भी ऐड किया है कि बालों से स्मेल नहीं आए। अभी मेरे बालों से onion का स्मेल उतना ज़्यादा नहीं आ रहा है, थोड़ा तो आ रहा है, उतना ज़्यादा नहीं आ रहा है जितना पहले आता था। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सबके साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि समर में I think onion juice हमारे बालों को बहुत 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 ज़्यादा बेस्ट बना दे रहा है। ये एक बार ज़रूर ट्राई करके आप देखिएगा।
तो ये DIY के मेन इंग्रेडिएंट जो है ना वो है सब onion. तो यहाँ पे मैंने रेड onion लिया है, दो लिया है छोटे साइज़ का, क्योंकि मैंने मेरे बाल कटा लिए हैं तो बाल की लेंथ छोटी है, दो बस हो जाएगा। ये पतला वाला ग्रेडर जो होता है ना, सबसे छोटे होल्स वाले ग्रेडर, वो वाले लेने हैं। ये मैंने टेन रुपीज़ शॉप से टेन रुपीज़ का ही लिया था, मेरा लेने का पर्पस ही था onion ग्रेड करने के लिए। और इससे एकदम ही पेस्ट बन जाता है, जितना अच्छे से इससे ग्रेड होता है ना उतना मिक्सी में भी नहीं होता है। ये है मेरा लौकी का ऑयल जो मैं अप्लाई करती हूँ मेरे बालों में, अभी भी मैं यही यूज़ कर रही हूँ। और ये है रे का वो इसेंशियल ऑयल है, रोजमेरी ऑयल। और यहाँ पे एक मैंने कपड़ा ले लिया है जिसको वॉश कर लिया है, क्योंकि उसमें डर्ट रहेगा तो फिर हमारे को इन्फेक्शन आने का चांस है। तो कपड़े को धो लिया, छोटा सा कॉटन ले लिया है थोड़ा सा, और ये छोटी सी बाउल। तो सबसे पहले ना हम onion को ग्रेड कर देंगे। आप onion सेलेक्ट करते टाइम ना थोड़ा ध्यान रखिएगा कि रेड onion हो। रेड onion में Sulphur ज़्यादा होता है, तो हमारा onion लगाने का मेन टारगेट यही है कि अपने बालों में Sulphur प्रोवाइड करना है, जो हमारे बालों को रीग्रोथ दे और उसको अच्छा बनाए। तो इसमें onion में होते हैं antibiotic properties, antifungal properties, जो हमारे बालों से इन्फेक्शन को दूर करते हैं। तो अगर हमारे बालों में इन्फेक्शन कम रहेगा ना तो हमारे बाल अच्छे मतलब अच्छे हो जाएंगे। इन्फेक्शन कम रहेगा तो हेयर फॉल कम होगी, हेयर फॉल कम होगा तो ग्रोथ भी अच्छा होगा। तो यहाँ पे मैं onion को ग्रेड कर रही हूँ। ग्रेड करते टाइम आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है, आपका फिंगर भी ग्रेड हो जाएगा अगर ये स्लिप कर गया तो, क्योंकि ये onion है तो ये थोड़ा इधर उधर जाता है करने में, लेकिन सबसे बेस्ट तरीका ग्रेड करना ही है इसको। मिक्सी में पीसने पे भी इतने अच्छे से इसका जूस नहीं निकलता है। तो मैंने दोनों onion को ग्रेट कर लिया। देखिए यहाँ पे मैंने थोड़े टाइटल्स भी लगा दिए हैं। इसमें पाया जाता है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में Sulphur, जो हमारे बालों को रीग्रोथ करता है। आपके हेयर फॉल जो हो चुके हैं ना, वहाँ पे भी बाल उगेंगे अगर आप इसको कंटिन्यूअसली यूज़ कर रहे हैं तो। और ये मतलब मैं मैं अपने ऊपर करके बता रही हूँ आपको, मैं बहुत पहले से करती आ रही थी पर अभी भी कर, करना स्टार्ट करी हूँ तो वो करके बता रही हूँ। इसका इंस्टेंट रिजल्ट है। लोग बोलते हैं ना कि होममेड रेमेडीज़ का इंस्टेंट रिजल्ट नहीं होता है, इसका इंस्टेंट रिजल्ट है, आप लगा के ज़रूर देखना। तो यहाँ पे मैंने जूस निकाल लिया है कपड़े से छान के, निचोड़ निचोड़ के पूरा जूस निकाल लेना उसमें से, क्योंकि मेन जूस ही है हमारा, मतलब टारगेट ही हमारा onion juice है। उसके बाद मैंने मेरा जो ऑयल लगाती हूँ मैं मेरे बालों में, वो वाला ऑयल ले ली हूँ। वो लौकी का ऑयल है, अगर उसका रिव्यू चाहिए तो आप ज़रूर बोलना। और दो तीन drops of rosemary essential oil ली हूँ मैं, सबको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। अच्छा, रोजमेरी इसेंशियल ऑयल क्यों डाली मैं, क्योंकि मैं मेरे बालों में स्मेल कम आना बोल के जो बोली ना, उसकी वजह से वो डाली, क्योंकि उसका स्मेल, रोजमेरी ऑयल का स्मेल बहुत स्ट्रांग होता है, तो उसकी वजह से आपके onion का जो स्मेल है ना वो कम हो जाता है। तो आपको ज़्यादा एम्बेरस फील होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और onion का स्मेल नहीं आएगा। एक बार और हम onion ये रोजमेरी ऑयल यूज़ करेंगे, वो मैं बताऊंगी कि कब यूज़ करेंगे। तो ये सीरम अप्लाई करने से पहले, ये जो भी लिक्विड अप्लाई करने से पहले अपने बालों को अच्छे से डिटेंगल कर लो और उसके बाद छोटे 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 पार्टीशन करके ये कॉटन से ऐसे लगाओ। देखो कॉटन से लगाने का तरीका बेस्ट है, क्योंकि कॉटन ऑयल जो हमारा लिक्विड है उसको ऑब्जर्व कर लेता है और स्लोली आप अपने बालों में उसको क्या बोलते हो, डीप कर सकते हो, फीड कर सकते हो अपने बालों को। तो अच्छे से अपने बालों में इसको चारों तरफ से लगा लो। उसके बाद इससे मसाज करो, अपने फिंगर से मसाज करो। अगर आप फिंगर से, अपने फिंगर से इसको onion juice को मसाज करते हो तो सारे इन्फेक्शन चले जाएंगे, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा आपके स्काल्प का, तो hair growth अच्छा होगा और हेयर फॉल जल्दी से जल्दी कम हो जाएगा। तो ये लगाने के बाद ना मतलब अच्छे से चारों तरफ लगा लो कॉटन से, उसके बाद अच्छे से मसाज करो। एक पाँच मिनट तक मैंने मसाज किया था और उसके बाद मैंने बालों को उल्टा करके पीछे के साइड में फिर से onion juice लगाया थोड़ा सा, और फिर वो लगाने के बाद फिर से मैंने उसको ये देखिए सेम कॉटन लेके मैंने ऐसे डैप डैप करके लगा लिया। तो वो जो जहाँ पे नहीं लगा है वहाँ पे भी ये लग जाएगा onion juice, और मतलब अच्छे से आपके बालों में लग, लगाने में टारगेट ही है हमारा, हमारे बालों में अच्छे से onion juice को अप्लाई करना। तो इस तरह से कुछ अप्लाई करके उसके बाद रिवर्स मसाज भी हम करेंगे अपने स्काल्प में फॉर फाइव मिनट्स। रिवर्स मसाज से हमारे बालों में सर्कुलेशन ज़्यादा जल्द बढ़ेगा। अगर आप ऑयलिंग भी करते हो ना तो मसाज अच्छा करना ज़रूरी है, क्योंकि हमारे बाल में अगर स्काल्प में सर्कुलेशन बढ़ेगा तो हमारे hair growth होंगे। और यहाँ onion juice से स्काल्प में मसाज करने का मतलब ये है कि हम अपने जो बैक्टीरियाज हैं, फंगस है बालों में, उसको डीपली क्लीन करके निकाल दे रहे हैं। हम वॉश करते टाइम सारे निकल जाएंगे तो बाल हमारे अच्छे हो जाएंगे। यहाँ पे onion juice मैं रिवर्स मसाज करने के बाद अपने बालों के लेंथ में इसी कॉटन से इस तरह से लगा ले रही हूँ कुछ onion juice जो भी बचा हुआ है। मतलब पूरा स्काल्प अच्छे से लगाने के बाद अब बचे हुए onion को पूरे लेंथ में लगा लीजिए। अगर आप नहीं लगाना चाहते हैं लेंथ में तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि वॉश करते टाइम सारा पीछे से निकलेगा। यहाँ पे जो बचा हुआ था जूस वो मैंने पूरे सर पे उझल दिया, क्योंकि दो onion में ही इनफ जूस निकल गया था मेरे को। और ये जो कॉटन है ना उससे मैं मेरे फ्रंट के बेबी हेयर्स पे लगा रही हूँ, क्योंकि अगर बार बार आप महीने में अगर इसको छः से सात बार लगा लिए ना तो आप खुद ही चेंज देखोगे अपने बालों में, बाल अच्छे हो जाएंगे और सामने के बाल आने लगेंगे। मेरा ये प्रैक्टिस है, मैं प्रैक्टिकली बोल रही हूँ क्योंकि मैं मेरे ऊपर ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ इसको। और यहाँ पे मैं मेरे बालों को ऑयलिंग नहीं करी थी, इसलिए थोड़ा सा ऑयल लेके अपने लेंथ में लगा लिया है, ताकि अभी मैं ऑयल इसमें मिला के ही लगा रही हूँ। देखो बालों को इस तरह से टाइट करके बंधना है, मतलब टाइट नहीं खींचना नहीं है, पर रोल कर देना है कि जल्दी से ड्राई ना हो जाए, वो वेट ही रहे, इसलिए मैं बालों को इस तरह से कुछ रोल करके और क्लचर लगा ले रही हूँ। और अप्रॉक्सीमेटली हाफ एन आवर या वन आवर, आपको जितना है टू आवर्स है तो टू आवर्स भी रख सकते। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो सिर्फ इसको हाफ एन आवर पहले करिए, अपने हेड बाथ करने से हाफ एन आवर पहले करिए और उसके बाद हाफ एन आवर के बाद हेड बाथ कर लीजिए। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ हेड बाथ कैसे करना है हमें।
तो मैं यहाँ डव का शैम्पू यूज़ कर रही हूँ, मेरे पास ये छोटे पाउच थे, उसी को यूज़ कर रही हूँ। तो पहले तो शैम्पू को डाइल्यूट करना हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टली शैम्पू हम अपने बालों पे लगाएँगे तो वो ड्राई हो जाएँगे। बाल को इस तरह से पीछे छोड़ के और पानी से पहले बालों को गीला करना है। यहाँ पे केयरफुल रहना ये है कि ये सारी चीज़ें फेस पे ना आए, नहीं तो पिंपल्स आने के चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि हमारे बालों में ये ऑयल, onion juice वगैरह लगाए, उसके बाद इतना सारा मसाज किए तो सारे डर्ट निकल गए होंगे बालों से और वो फेस पे आएँगे तो फेस पे पिंपल्स आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप कोशिश करें कि हेड थोड़ा पीछे करके ही आप अपने बालों को वो वॉश करें। तो मैंने यहाँ पे डाइल्यूटेड जो शैम्पू है ना वो ले लिया अपने बालों के स्काल्प को यहाँ पे भी अच्छे से मसाज करेंगे। लेंथ में उतनी शैम्पू लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो लेंथ में अपने आप ही चली जाएगी। एक बार, एक बात और है, जब आप ये onion juice लगाएँगे, उसमें ऑयल लगाएँगे ना, तो जो आप शैम्पू लगाएँगे तो ज़्यादा झाग जल्दी नहीं बनेगा वो, तो उससे परेशान होकर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा शैम्पू लगाने की ज़रूरत नहीं है। झाग कम बनेगा फिर भी आपका बाल आ, क्या बोलते हैं, वॉश हो जाएगा, अच्छे से हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक बार शैम्पू लगा लिया और देखिए बाल कितने अच्छे लग रहे हैं, मुझे अभी से ही अच्छे लग रहे थे, सॉफ्ट लग रहे थे हाथों से टच करने में। एक बार में कुछ भी बहुत ज़्यादा झाग नहीं हुआ तो हम दोबारा भी शैम्पू एक बार लगाएँगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है फिर से शैम्पू और इसमें जो फिर से मिला रहे हैं हम रोजमेरी ऑयल। रोजमेरी ऑयल मेरा फेवरेट है, लेवेंडर मुझे उतना पसंद नहीं आया, तो दो तीन ड्रॉप ऑफ रोजमेरी ऑयल लेके इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करके इसको लगाएँगे, क्योंकि ये सेकंड टाइम जब हम रोजमेरी ऑयल लगा रहे हैं ना तो हम अपने बालों को अच्छे से क्लीन कर रहे हैं। इसका रोजमेरी ऑयल बहुत अच्छा है बालों से इन्फेक्शन को कम करने के लिए। और मेन टारगेट हमारा जो है हमारे बालों से ये onion का स्मेल भी ख़त्म ही कर देगा, पता ही नहीं चलेगा मतलब कि आपने onion भी लगाया था अगर दो बार आपने रोजमेरी ऑयल लगा लिया अपने बालों में तो। तो यहाँ पे देखो झाग बनी है पर उतनी ज़्यादा नहीं बनी है और ये सेम झाग को मैं अपने लेंथ में ले लूँगी बस, और ज़्यादा कुछ नहीं लगाऊँगी मैं। तो यहाँ पे मैंने वाटर वॉश कर लिया है बालों को। इसके बाद मैं कुछ नहीं लगा रही हूँ, literally no conditioner no serum, और आपको बालों का हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दिखाऊंगी। आप एक बार ट्राई करके देखना, ये मतलब बेस्ट बेस्ट है ये। मैं जितना DIY वगैरह अभी तक ट्राई की हूँ उसमें मेरा फेवरेट है onion juice. लगाना थोड़ा मेसी है पर इसका इफेक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे मैं बालों को वॉश कर ले रही हूँ अच्छे से और उसके बाद सिर्फ बालों को इस तरह से ही फोल्ड करके पानी निकाल दे रही हूँ अपने बालों से, थोड़ा सा प्रेस करके। देखिए यहाँ पे मैंने बालों को कुछ भी खींचा ताना नहीं किया है, सिर्फ थोड़ा प्रेस करके मैंने बालों से ऑयल निकाल लिया है। उसके बाद मैं नहा लूँगी, मतलब पूरा बॉडी वॉश करके आपसे मिलती हूँ उसके बाद।
तो यहाँ पे मैंने मेरे बालों को ओपन छोड़ दिया है एक टॉयल रख के एयर ड्राई होने के लिए, बाकी कुछ भी नहीं हम ड्राई करने के लिए करेंगे अपने बालों में। उसके बाद ये देखिए थोड़ा ड्राई होने के बाद मेरे बाल कितने सुंदर दिख रहे हैं, कितने शाइनिंग इतनी ज़्यादा है बिना कंडीशनर बिना सीरम के, मतलब अमेजिंग, कुछ कह ही नहीं सकते, इतना सुंदर लग रहा बाल। उसके बाद ये थोड़े ड्राई होने के बाद बाल हैं, मतलब अंदर के बाल थोड़े ड्राई नहीं हुए हैं, मेरे बाल कर्ली हैं, कर्ली ही हैं, लगाने के बाद थोड़े स्ट्रेट होते हैं।
तो ये रेमेडी कैसी लगी और ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर ज़रूर बताइएगा। और क्या आपको चाहिए मेरे से और क्या टिप्स लेना चाहते हैं उसके बारे में भी कमेंट में बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो दूसरों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा वीडियो और बहुत बहुत सेटिस्फेक्शन मिला मुझे ये करके। आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आपको भी सेटिस्फेक्शन मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा अगली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। Thank you.